Hello everyone, how are you all? आज हम लोग जानते हैं लोहरी के बारे में इसे लोहरी भी कहते हैं ये पंजाडियों का हरियाड़ा का प्रमुक तिवहार है पंजाब और हरियाड़ा में लोहरी का तिवहार बहुत धूम-धाम से मनाया जाता है इस दिन दुल्ला भट्टी की कहानी भी सुनी जाती है लोडी के दिन हर साल देश भर में मकर संक्रांती के एक दिन पहले लोडी का तिवहार मनाया जाता है लोहडी की धुम सबसे जादे पंजाब और हर्याडा में देखने को मिलती है क्योंकि ये पंजाबियों का मुख तेवहार है लोहडी के दिन अगनी में तिल, गुड, गजक, रेवडी और मुंख़ली कड़ाई जाती है इस दिन अगनी के चारो और नौ विवाहित जोड़े यानि निवली मेरीट कपल अहुत देते हुए चक्कर लगाकर अपनी सुखी बैवाहिक जीवन की इस्वर से प्रात्ना करते हैं पारंपरिक तोर पर लोहडी फसल की बुवाई और उसकी कटाई से जुड़ा एक विसेश्त वहर है इस अवसर पंजाब में नई फसल की पूजा करने की परंपरा है इस दिन चौराहों पर लोहडी जलाई जाती है इस दिन लड़के आग के पास भांगडा करते हैं वहीं लड़कियां और महिलाएं गिद्दा निर्थ्य करती हैं सभी रिष्टेदार एक साथ मिलकर डांस करते हुए बहुत धूम धाम से लोहडी का जश्न मनाते हैं इस दिन तिल, गुड, गजक, रिवडी, मुफली का भी खास महत्तो होता है कई जगहों पर लोहडी की तिलोडी भी कहा जाता है इस दिन अलाव जलाकर उसके इर्द गिर्द, बड़े बुढ़े जवान, लड़के लड़कियां निर्थ्य करते हैं इसके साथ ही इस दिन आग के पास घेरा बनाकर दुल्ला भटी की कहानी सुनी जाती है लोहडी पर दुल्ला भटी की कहानी सुनने का खास महत्तो होता है मानेता है कि मुगलकाल में अकबर के समय में दुल्ला भटी नाम का एक सक्स पंजाब में रहता था उस समय कुछ हमीर व्यापारी सामान की जगह शहर की लड़कियों को बेचा करते थे तब दुल्ला भट्टी ने उन लड़कियों को बचा कर उनकी शादी करवाई थी तब से हर साल लोहडी के परोपर दुल्ला भट्टी की याद में उनकी कहानी सुनाने की परंपरा विक्सि थो गई लोहडी का तेवहार भारत का पंजाब और हर्याडा खास तोर पर प्रमुक्त तेवहार है लोहडी से हमें ये सिख्छा मिलती है कि हम लोगों के सुख दुख में काम आएं फसल जो की जीवन का एक बहुत महत्पूर भाग है यदि अन है तभी हम हैं अन की पूजा पर अन के बोने पर हम जो खुशी ब्यक्ति करते हैं उसको शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता है लोहडी का तेवहार हमें संदेश देता है कि हमें अनाज की पूजा करनी चाहिए और अपने जीवन को बहुत ही सांती और सुख में रखना चाहिए लोहडी के तेवहार के बारे में आपको कुछ और बाते भी जाननी चाहिए लोहडी की रात खुली जगह पर आग लगाई जाती है लोग लोकगीत गाते हुए नाच नए धान के लावे के साथ खीर, मक्का, गुड, रिवडी, मुफली आदि उस आग को अरपित कर परिक्र करते हैं किसान इस दिन नए साल की सुरुवात मनाते हैं किसान इस मौके पर फसल की पूजा भी करते हैं गन्य की कटाई के बाद उससे बने गुड को इस तिवहार पर इस्तिमाल किया जाता है लोहडी किस तारिख को पढ़ता है लोहडी का तिवहार हिंदू कालेंडर के अनुसार पौस मा के आखरी रात में मनाये जाता है सिक्खों के लिए लोहडी खास मायने रखती है तिवहार के कुछ दिन पहले से ही इसकी तैयारी सुरू हो जाती है लोड़ी के बाद से ही दिन बड़े होने लगते हैं यानि माग माज शुरू हो जाता है या तिवार पूरे बिस उमे मनाया जाता है लोड़ी पर घर घर जाकर दुल्ला भट्ती के और अन्य तरह के गीत गाने की परंपरा है लोग आज कल ऐसा कमी होता है लेकिन बच्चे घर घर लोड़ी लेने जाते हैं और उन्हें खाली हाथ नहीं लोटाया जाता है इसलिए उन्हें गुड़ मुफली तिल गजक या लकड़ी की जगा पैसे भी दिये जाने लगे हैं जिससे लकड़ियां खरीद कर लाई जाती हैं और साम को चौराहों यार घरों के आसपास खुली जगह पर इन लकड़ीयों को जलाया जाता है और इसके बाद सभी लोग आग के चारों तरफ लिकठा हो करके इंजवाय करत हैं